नमस्कार दोस्तों लोकसभा इलेक्शन 2024 के लिए एक रैली करते हुए narendra modi कहते हैं कि 2014 से 2024 तक जो आपने देखा है वो तो सिर्फ एक ट्रेलर था।
इन 10 वर्षों में तो आपने विकास का ट्रेलर ही देखा है।
तो दोस्तों इस वीडियो के जरिए मैं आप लोगों को बताने की कोशिश करूंगा कि क्या क्या आता है इस ट्रेलर में, और अगर आप मेरी बात से एग्री करते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो चलिए देख लेते हैं कि क्या क्या आता है इस ट्रेलर में। दोस्तों इस ट्रेलर में सबसे पहले आता है भारत के किसानों को अपना हक मांगने पर उनको आतंकवादी और खालिस्तानी कहना और उन पर इस तरह से टीयर गैस के गोले और डंडे बरसाना, चाहे वो 2020-21 के किसान आंदोलन में हो या फिर 23-24 के किसान आंदोलन में। आगे इस ट्रेलर में आता है भारत की महिला पहलवानों को न्याय की मांग करने पर उन्हें इस तरह से सड़क पर घसीटा जाना और आरोपी का इस तरह से खुले घूमना और bjp का प्रचार करना।
जीवन में मेरे हाथ से एक हत्या हुई है। लोग जो कुछ भी कहें, मैंने एक हत्या की है।
इसके बाद इस ट्रेलर में आता है Uttar Pradesh police constable exam को लीक कराकर उत्तर प्रदेश के 50 लाख से ज़्यादा बेरोजगार युवाओं की मेहनत के साथ खिलवाड़ करना और उनको पकौड़े बेचने के लिए मजबूर करना, क्योंकि narendra modi मानते हैं कि पकौड़ा बेचना भी एक रोजगार का साधन है।
अगर आपके GTV studio के बाहर कोई पकौड़े बेचता है और शाम को 200 रुपया कमा करके घर जाता है, उस व्यक्ति को आप रोजगार मानोगे कि नहीं मानोगे?
आगे उस ट्रेलर में आता है चीन के द्वारा लद्दाख में 4000 किलोमीटर स्क्वायर से ज़्यादा और अरुणाचल प्रदेश में 50 किलोमीटर से ज़्यादा भारत की ज़मीन पर कब्जा कर लेना और साथ ही चीन के द्वारा भारत के अरुणाचल प्रदेश की टेरिटरी में जगहों के नाम बदलना और इस सब पर विदेश मंत्री एस जयशंकर के द्वारा बयान देना कि चीन हमसे बड़ी इकोनॉमी है तो इसलिए हम चीन से कुछ नहीं कहेंगे हमारी ज़मीन छीनने पर भी।
At all. Look, they are the bigger economy. I mean, what am I going to do? As a smaller economy, I'm going to go pick a fight with a bigger economy.
सरकार की सोच के बारे में आज आपको बताना चाहता हूं। कुछ दिन पहले इंटरव्यू में एक मंत्री ने कहा कि चाइना की इकोनॉमी हिंदुस्तान की इकोनॉमी से बड़ी है, तो हम उनसे कैसे लड़ सकते हैं? जब अंग्रेज हम पर राज करते थे, क्या उनकी इकोनॉमी हमारी इकोनॉमी से छोटी थी? लड़ाई, इसका मतलब जो आपसे शक्तिमान है उससे आप लड़ो ही मत, जो आपसे कमजोर है उसी से लड़ो। इसको कायरता कहा जाता है।
और नाम बदलने पर कहना कि नाम बदलने से जगह चीन की नहीं हो जाएंगी। और इस तरह के बयानों को देने के पीछे वजह है bjp के द्वारा पॉलिटिक्स को नेशनल इंटेग्रिटी और कॉन्स्टिट्यूशन से ज्यादा इंपॉर्टेंस देना, जिसके एग्जाम्पल्स इंटरनेशनल लेवल पर लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश में और नेशनल लेवल पर मणिपुर में आप देख चुके हैं। और कॉन्स्टिट्यूशन के साथ जिस तरह से ये लोग पेश आते हैं वो तो आप सब आए दिन देखते ही रहते हैं। और आगे उस ट्रेलर में आता है भारत की मेहनती जनता से टैक्स लेकर इकट्ठा किए गए 16 लाख करोड़ रुपए को कॉरपोरेट्स को दान कर देना और उसके बाद इस पैसे में से कुछ electoral bond के चंदे के रूप में bjp के पास इकट्ठा करना, जिसकी झलक आपको पिछले कुछ सालों में bjp के नेताओं की संपत्ति जिस तरह से इंक्रीज हुई है उसमें देखने को मिल जाएगी। आगे इस ट्रेलर का हिस्सा है लद्दाख में धारा 144 लगाना और इंटरनेट बैन करना, ताकि वहां के लोगों और सोनम वांगचुक के द्वारा जो आवाज उठाई जा रही है चीन द्वारा इंडिया की 4000 किलोमीटर से ज्यादा जमीन पर कब्जा करने को लेकर और लद्दाख की जमीन को कॉरपोरेट्स को देने को लेकर गवर्नमेंट के खिलाफ जो आवाज उठाई जा रही है उसको दबाया जा सके।
हमें लग रहा है कि ना उन्हें राष्ट्र सुरक्षा की चिंता है, ना सैनिकों की चिंता है, और यहाँ के लोगों की तो बिल्कुल नहीं है। पिछले 21 दिनों के अनशन में एक बार तक नहीं पूछा, मगर जब ये मार्च की बात आई तो इतना डरावना माहौल बना रहे हैं। तो फिक्र सिर्फ लगता है कि इलेक्शन पर ये जो अतिक्रमण है उसका असर ना पड़े, वोटों पर असर ना पड़े, या फिर जो चरागे कॉर्पोरेट्स को दिए गए हैं उन पर असर ना पड़े।
आगे उस ट्रेलर में आता है उन कंपनीज को पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर के कॉन्ट्रैक्ट्स देना जिन्होंने bjp को चंदा दिया है, जैसे कि मेघा इंजीनियरिंग को दिया गया था। इसके द्वारा 584 करोड़ का चंदा electoral bond के थ्रू bjp को देने के बाद। आगे इस ट्रेलर का पार्ट है उज्जैन के महाकाल कॉरिडोर पर 856 करोड़ रुपए खर्च करने के बावजूद भी मूर्तियों का एक तूफान में ही उड़ जाना, मतलब भगवान के नाम पर भी करप्शन, और बोलते हैं कि ये भ्रष्टाचार के खिलाफ गारंटी है।
भ्रष्टाचारियों पर ऐसे ही निरंतर सख्त कार्रवाई होती रहेगी, ये मोदी की गारंटी है।
इसलिए narendra modi को ये नहीं बोलना चाहिए कि ये भ्रष्टाचार के खिलाफ गारंटी है, बल्कि इनको बोलना चाहिए कि भ्रष्टाचार की गारंटी है। और ये बात तो जम्मू कश्मीर के गवर्नर रह चुके डॉक्टर सत्यपाल मलिक भी मीडिया के सामने बोल चुके हैं।
गोवा में बहुत करप्शन था, मैंने शिकायत की कि साहब ये चीफ मिनिस्टर की बीवी अलग पैसे मांगती है, चीफ मिनिस्टर अलग मांगता है, तो उसे हटाने के बजाय मुझे ही हटा के मेघालय भेज दिया। मैं ये भी नहीं मानता हूँ कि भ्रष्टाचार के खिलाफ है। मैंने वहाँ का ये बताया था कि दो मामलों में 150-150 करोड़ रुपए की रिश्वत थी, जो मैंने दोनों मामले कैंसिल कर दिए थे। उसमें मैंने नाम बताए, लेकिन सीबीआई इंक्वायरी करा के उनकी जांच नहीं हो रही है, उनसे पूछताछ नहीं हो रही है। मेरे से दो बार पूछताछ हो चुकी है। मतलब कुल मिला के दुनिया में आपने सुना कि जो शिकायत करता है उसकी जांच होगी या जिसकी शिकायत हो रही है उसकी जांच होगी।
और अब आती हैं इस ट्रेलर की सबसे हाईलाइटेड बातें, जिसमें पहला है उत्तराखंड की अंकिता भंडारी के रेप और मर्डर के आरोपियों को आज तक सजा न मिलना, और वो भी तब जब bjp गवर्नमेंट वुमेन सेफ्टी के बारे में बड़ी बड़ी बातें करती है। साथ ही उस ट्रेलर का हिस्सा है bjp के IT cell के लफंगों के द्वारा आईआईटी बीएचयू जैसे प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूट, जिसमें कि फॉरेन स्टूडेंट्स भी पढ़ने के लिए आते हैं, वहां पर एक स्टूडेंट का रेप होना, वो भी इस वजह से क्योंकि वह रात को अपने हॉस्टल से बाहर थी। बाकी के मुद्दे भी अगर मैं गिनाने लग जाऊं तो ये ट्रेलर पूरी मूवी की शक्ल ले लेगा, जैसे कि जीएसटी, नोटबंदी, Manipur, electoral bond, PM cares fund और आयुष्मान कार्ड को लेकर भी जो स्कैम्स सामने आए हैं। इसलिए इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं, और वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं। धन्यवाद।